हलो व्यूवर्स मैं कशिश और स्वागत आपका नेक्स्टेंट लाइफ में वीकिन के वार में सुल्मान खान घरवालों की क्लास लगाते हुए दिखाए दिये थे इसका ने कंटेस्टंट से कहा कि बाल पकड़ कर यहां से निकाल दूँगा प्रोमो वीडियो में दिखाया गया था कि सल्मान अभी जीत बिचकुले की क्लास लगा रही है सल्मान अभी जीत से कहते है कि आप बहुत गलत हो गए हो ये जो आपने गंदी गंदी गालिया दी है कोई दूसरा आपके परिवार को दे तो आपको कैसा लगेगा जो गालिया दी है वो यहाँ पर हम दोरा भी नहीं सकते ये बनेगा प्राइम मिनिस्टर इसके साथ सल्मान खान गुसे में अभी जीद बिचकुरेश से कहते है मार के जाऊंगा सल्मान खान की गुसे को देखने के बार बिचकुले तिल मिला जाते है वो तुरंत वहां से उठते है और कहते है भाड में जाए ये शो मैं यहाँ रुखना भी नहीं चाहता खोलो दर्वासा जिहां दरलसल अभी जीद ने टास्क के दुरान प्रतिक को गाल्या दी थी इसके साथ ये डबॉलीना को भी काफी अपशब्द कहे थे पतादे की घर में हिंसा के जलते हार अपते उमर रियास को घर से बाहर कर दिया गया है उमर रियास में टास्क को लेकर लड़ाई हुई थी जगड़ा बड़ा तो उमर ने प्रतिक को धक्का दे दिया अब सल्मान खान और शो के मेकर्स ने मिलकर उमर को शोग से बाहर निकालने का फैस्वा लिया था और आखिर कार उन्होंने निकाल ही दिया उमर रियास में शोग से निकल कर गीता से मलाकाथ की जो क्योरोग्राफर है और उसके बाद जो हुआ वो सभी को मालू है लेकिन अगर बिग बास की ही बात की चाया है तो बताते कि 16 जन्वरी को उसका ग्रैंट फिनाल है था लेकिन अब मेकर्स ने काफी जादा और इंट्रस्टेंट चीजें कर दी है जिसको लेकर दो हफ्ते एक्स्टेंट कर दिया गया है ग्रैंट फिनाल है और उमीद की जा रही है कि शायद अब इन लास्ट के दिनों में टियार पी बढ़ पाएगी क्योंकि यहां पर तेजस्वी और करन कुंद्रा को लेकर भी काफी जादा चर्चा हो रही है बहस बाजी लगातार बढ़ती जा रही है वो मर्यास को लेकर अब तो रश्मी दिसाई के उपर उंगलिया उट रही है और वही पर उनकी मान ने भी अपनी चुपी तोड़ दी है लेकिन अब देखना यही है कि अब इस ग्रांड फिनाले में बिक पॉस 15 के आखिरकार इस बान कौन खिताब जीता है क्योंकि जाता को मीड लगाए जा रही है या तो शायद विनर करन कुंद्रा होंगे या फिर तेजस्वी प्रकाश लेकिन आपकी क्या राय है विनर को ल